हेलो दोस्तोwhat आज हम बातकरेंगे ओस्टो केल्सिम सीरप के बारे में जोकि कई सारे प्रॉबलम्स में उसकी आती है सीरप को और 10 वागा नियृर अगर करेंगे हम और कई सीरप को बच्चे और एडल योजा कर सकते हैं तो इसके बारे में बातकरेंगे और बात करेंगे, और किस-किस प्रोबलम में यूज कर सकते हैं, कैसका प्राइज है, कैसे यूज करना है, और कैसका साध़फेक्ट है, इन सभी कमारे में बात करेंगे रही एकशो सब्सक्राइब चुरू करने में इस पहले, अगर चैनल आप नहीं है, तो हमारे आप अपने के इंगिनेंट के बारे में, तो हम लेक्ते हैं, विटाइविन D3, कॉली, कैल्सी, फ्रोल, 200 IU, विटाइविन B2L, 2.5 MCG, कैल्सियम फोस्पेड, 82 MG, एवलवेल हैं, दोस्तो, ओस्टो कैल्सियन सीरप, जो कि सबसे बढ़े सीरप है, और काफी अच्छरियल देहा गया है, चल 3. विटाइविन D3 कमी को दूर करता है, 4. हड़ियों को मसगूत करता है, छोटे वच्छे जो होते होने कैल्सियम कमी होने के वज़े से, काफी दिक्कत के सामना करना पड़ता है, तो कैल्सियम कमी को दूर करता है सीरप, तो उसमें यूद करवा सकते हैं, 5. बोड़ी ग्र दिन में एक बार, एक टिस्पुन 5 Amazing l होता है, तो 5 ambetre दे सकते हैं दिन में एक बार, और इसी तरह दो साल, तीन साल, पात साल, आठ साल और इसे अधिक बड़े बच्चों को 2 टिस्पुन दिन में दो बार दे सकते हैं, और एलल्ट 2-3 टिस्पुन दिन में एक से दो वाल ले सकते हैं और इस सीरफ का डोज घठा भी सकते हैं और बड़ा भी सकते हैं दोक्टर के देख रेक में चलिए हम बात करते हैं इसके प्रिकोशिंग को वारे में अगर आप ये सीरफ यूज करें तो इवायत दिया नेखे अगर बारताफा ये उसको अगरताफा इन में से कुछ भी दिखे जैसे कि वाम विटिंग, स्टोमे स्पैन, अधिक प्यास लगना तो बलगकुल भी घबराई नहीं इस सीरफ को जगना बन कर दें और डॉक्टर से कंसेल्ट करें ठीक दोस्तो, ये थास कामारी वीडियो और श्टो-केल्सरीम सीरफ को बारे में जो कि सबसे बड़े सीरफ है और काफ़े अच्छडियों देहा गिया है और दोस्ते इसमें और भी कई फॉर्म एवेवल है और श्टो-केल्सरीम सस्पैन्सन सीरफ और स्टोकेलसिम टाबलेट भी एवरेवल है तो आप ये भी परचेश कर सकते हैं ये भी आपको किसी भी मेडिकोश्टोरी पे बहुत जानी से मिल जाएगा तो आप वहाँ से परचेश कर सकते हैं फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में वीडियो को लाइक शेर और हमारे चैनल जोड़ो सब्सक्राइब करें दोस्तों अगर आपको किसी भी दबाई से संबंदित जानगारी चाहिए तो हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं ठीक दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में धन्यवाद